Hello students, in today's class we are going to learn 7th standard English lesson number 3.6 that is think before you speak. तो बोलने से पहले आप पहले सोचो कि आप क्या बोल रहे हो, सही है या गलत है, किसी को बुरा लगेगा, कैसा लगेगा, वो बात पहले आप सोचो कुछ भी बोलने से पहले। तो लेसन का नाम ही क्या है, thinkbeforeyouspeak. सो चलिए देखते हैं, स्टार्ट करते हैं lesson. Man was meant to listen more and talk less. तो इंसान का मतलब ही क्या है, लिसन मोर, सुने ज़्यादा और बातें कम करें, ठीक है। किसी की बात को आप किसी को भी, ठीक है, उतना ही बोलिए जहाँ पे ज़रूरी है आपको, बस वहीं बोलिए। हमेशा बोलते रहने से हमें देखते हैं हम जो विद्वान लोग होते हैं या जो बड़े-बड़े संत रह चुके हैं, उन्होंने यही बोला है कि आपको जहाँ बहुत बोलने की ज़रूरत लगे वहीं बस बोलना है, कितना बोलना है वो भी आपको सोचना है। हमेशा बातें करनी ज़रूरी नहीं है, उसमें भी हमारी एनर्जी लॉस होती है, ठीक है। और दूसरों को कैसा लगेगा कैसा नहीं लगेगा, कुछ बात बोलते बोलते हम ऐसी भी बातें बोल देते हैं जो लोगों को बहुत काफ़ी हर्ट कर देती है। इसीलिए यहाँ पे बोला गया है man was meant to listen more and talk less, that is why as, और इसी बात पे, बिल्कुल इसी बात पे जो great British statesman Benjamin Disraeli ने कहा है, nature has endowed man with two ears and one mouth, if man was meant to talk more and listen less he would have two mouths and only one ears. तो यहाँ पे ये बोला इन्होंने कि नेचर ने हमें क्या दिया है, एंडाउड का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, मीन्स प्रोवाइडेड और गिवन। तो नेचर ने हमें दिया है, कुदरत ने, ठीक है, कुदरत ने हमें क्या दिया है, दो कान दिए हैं और सिर्फ एक माउथ दी है, एक मुंह और दो कान दिए हैं। अगर if man was meant to talk more, अगर इंसान को ज़्यादा बात करना होता और सुनना कम होता तो कुदरत उसे क्या करता, कैसा देता उसे, दो माउथ देता और सिर्फ एक कान देता। Imagine how we would have looked, how strange with two mouths on the two sides and one ear at the centre. कैसा मुंह दिखता हमारा कि बीच में यहाँ पे हमारे मुंह की जगह पे क्या आ जाता, कान आ जाता, और यहाँ पे हमारे दो, दो हमारे यहाँ पे क्या होते, दो माउथ होते हैं, ठीक है, मतलब यहाँ पे दो माउथ होते हैं हमारे पे, हमारे कान की जगह पे हमारे मुंह होते दो, और हमारे जो मुंह है जहाँ पे एक सिर्फ, वहाँ पे एक कान होता। कैसा लगता, हम कैसे दिखते, बहुत ही बुरे दिखते, ठीक है, इमेजिन कर सकते हो आप कैसे दिखते हम। इसीलिए बोला गया है कि यहाँ पे इंसानों को बोलना कम चाहिए और सुनना ज़्यादा चाहिए। अगर मान लीजिए कि यहाँ पे यही बोला है इन्होंने, ब्रिटिश बेंजामिन डिजराइली ने, कि नेचर ने हमें क्या दिया है, क्या हमें दो कान और एक मुंह दिया है, ठीक है। और अगर इंसान को ज़्यादा बोलना होता, कम सुनना होता, तो फिर भगवान उसे क्या देते, कुदरत उसे क्या देते, उसको दो मुंह देते और एक का मतलब दो मुँह देते और एक कान देते, ठीक है। मतलब यहाँ पे हमें वही चीज़ें हमको उतनी दी गई हैं भगवान ने या कुदरत ने हमें वो चीज़ें उतनी ही दी हैं जितनी जिसकी हमें ज़रूरत है, ठीक है। सुनने की ज़्यादा ज़रूरत है इसलिए दो कान है, माउथ की एक ही हमें बोलना कम है इसलिए एक ही माउथ दिया है, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पे वही बोला गया है कि इमेजिन करो हम कैसे दिखते, कितनी स्ट्रेंज लगता, कितना अजीब, स्ट्रेंज मीन्स अजीब लगता अगर दो मुँह होते और एक कान होते, ठीक है। और दो मुँह कहाँ पे, कान की जगह पे दो, जो हमारे कान है वहाँ वहाँ पे साइड में दो मुँह होते और जहाँ पे हमारा मुँह है वहाँ पे सेंटर में क्या होता, ईयर होता, हमारा कान होता, कैसा लगता। And mind you the ears are like funnels. अगर आपने ध्यान दिया होगा तो हमारे जो ईयर्स हैं वो फनल्स की तरह होते हैं, हमेशा ओपन रहते हैं, वो कवर नहीं रहते। क्यों? ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा सुन सके, ठीक है। जबकि हमारे मुंह देखते हैं आप तो किस तरीके से बंद रहता है, ठीक है। There is no door with which you can close them. तो कान के पास कोई डोर है क्या? मुंह के पास तो है, आप मुंह को खोल सकते हो, बंद कर सकते हो, ठीक है, लेकिन कान के पास कोई ऐसा कुछ है क्या? नहीं है ना। तो इसीलिए यहाँ पे बोला गया कि कोई डोर नहीं है जिससे कि आप उसे क्लोज कर सके, वो हमेशा खुला रहता है ज़्यादा बातें सुनने के लिए। Whereas if you have to speak even one single word, लेकिन जब आप एक भी वर्ड अगर बोलना चाहोगे, अगर आप एक भी वर्ड बोलते हो, that word must pass through two walls two fences. तो हमारे जो वर्ड होते हैं वो किससे पास होते हैं? टू वॉल्स और टू फेंसेस से। अब ये टू वॉल्स और टू फेंसेस क्या हैं? ये टीथ और लिप्स की बात कर रहे हैं। There is firstly the fence of these two rows of teeth. तो ये जो फेंस की बात कर रहे हैं, जो दो रो होते हैं हमारे दांत के, वो क्या करते हैं, जब तक आप अपने दांत को ऊपर नीचे, जब तक मूवमेंट नहीं होगा, लिप्स ऊपर नीचे नहीं होगा, मुंह नहीं खोलेंगे आप, तब तक आपके मुंह से कोई भी वर्ड पास आउट नहीं हो सकता। यहाँ पे वही बोला गया है कि एक भी वर्ड बोलने के लिए आप कैसे बोल पाओगे, उसको बोलने के लिए यहाँ पे टू वॉल्स होते हैं, टू फेंसेस होते हैं, ठीक है। मतलब वही बातें निकलनी चाहिए जो बहुत ज़रूरी हैं। There is firstly the fence of these two rows of teeth. तो यहाँ पे पहला क्या है, फेंस क्या है यहाँ पे, जो टू रोज हैं, दो लाइन है टीथ की हमारे। There is secondly the fence of the two lips, lips हैं। उसके बाद अब आप जब एक बार दांत के बाद लिप्स को भी जब तक नहीं खोलोगे तब तक आप कोई बात नहीं बोल सकते थे। इसीलिए यहाँ पे बोला क्या गया है कि किसी भी वर्ड को पास होने के लिए उसे टू वॉल्स और टू फेंसेस से गुजरना पड़ता है। Before a word can be spoken, कोई भी बात, कोई भी वर्ड बोलने से पहले it has to pass, it has to pierce through these two walls. इसे जो टू इट हैज़ मतलब कोई भी वर्ड बोलने से पहले पियर्स यानी पियर्स का मतलब चुभ, एकदम शार्प, ठीक है, शार्पली जो होते हैं वॉल्स, दांत कैसे हैं, एकदम शार्प होते हैं। तो उससे पहले कोई भी वर्ड पास होने से पहले, बोलने से पहले उसे दो वॉल्स, और कैसे वॉल्स हैं वो पियर्स हैं, एकदम शार्प हैं, उनके थ्रू उन्हें गुजरना पड़ता है, ठीक है। उसके बाद दो फेंसेस, जो लिप्स को यहाँ पे फेंसेस बोला गया, उसके थ्रू उन्हें यहाँ पे गुजरना पड़ता है। फेंसेस बोला गया है हमारे किसको? हमारे टिथ को, ठीक है? यहाँ पे दांत को बोला गया है फेंसेस और वॉल्स किसको बोला गया है? लिप्स को। Therefore we must think at least twice before the utter a word. Utter means बोलना। इसीलिए कोई भी बात बोलने से पहले हमें बहुत ही अच्छे से सोचना चाहिए। A very wise man once remarked that of the unspoken word you are a master. तो यहाँ पे किसी विद्वान व्यक्ति ने कहा है, समझदार व्यक्ति ने कहा है कि अनस्पोकन वर्ड जो होते हैं, जो कि आपने जब तक बोला नहीं है कोई भी बात, तब तक आप उसके मास्टर होते हो, ठीक है, आप उसे कंट्रोल करते हो। Of the spoken word you are a slave. और एक बार आपने कोई बात बोल दी तो आप उसके स्लैव हो जाते हो, मतलब उसके गुलाम दास हो जाते हो। फिर वो बात आप कितना भी कोई भी कोशिश करो वो वापस आपके पास नहीं आ सकता। वही बात बोला है, once you have spoken a word you can not get it back. एक बार आपने बात बोल दी कोई भी तो वो वापस आपके पास नहीं हो सकती, आ सकती। इसीलिए बोला गया कि आप उसके स्लैव हो जाते हो। Do what you will, आप चाहे कुछ भी कर लो, वो बाद में वो बात कही गई बात वापस नहीं आती। Therefore you must be care very careful about the words. इसीलिए जब आप कुछ भी बात बोलो बहुत ही ज़्यादा केयरफुल होना होता है आपको, बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना चाहिए। जब भी आप कुछ बोलो, कोई भी वर्ड बोलने से पहले बहुत ज़्यादा केयरफुल होना चाहिए। Once the word has left your lips you will not be able to get it back. एक बार आपने कोई भी वर्ड बोल दिया, अपने लिप्स से बाहर निकाल दिया, तो वो आप उसे वापस नहीं ले सकते। What are unspoken words? अब ये अनस्पोकन वर्ड्स क्या हैं? They are things you want to say but remain unsaid. Unspoken words वो होते हैं जिन्हें आप बोलना चाहते हो बट आप उन्हें बोलते नहीं। Okay, once you have put the thoughts into words, once the words have left your lips, you cannot change them or control them. इसीलिए तो बोला कि आप उसके स्लैव हो जाते हो, जब तक नहीं बोलते तब तक ही मास्टर रहते हो। एक बार जब आपने अपने थॉट्स को इन वर्ड्स में कन्वर्ट कर दिया, मतलब अपने थॉट्स को अपने शब्दों में बयां कर दिया, बोल दिया, ठीक है, और एक बार जब आपने उन वर्ड्स को अपने लिप्स से बाहर छोड़ दिया, ठीक है, बाहर कर दिया, you can not change them और कंट्रोल देम, फिर आप उसे चेंज भी नहीं कर सकते, कंट्रोल भी नहीं कर सकते। इसीलिए तो बोला जा रहा है कि बहुत ही सोच विचार के बोलना चाहिए, ठीक है। और सिंपल सी बातें ये सारी कि एक बार जो भी आपने अपने थॉट्स को वर्ड्स में बोल दिया है, आपने अपने लिप्स से अपने जो बोला गया फेंसेज एंड वॉल्स के थ्रू अपने बोल दिया, मुंह से निकाल दिया, तो आप उसे ना तो चेंज कर सकते हो, बोलने के बाद चेंज कर सकते हैं क्या अपने वर्ड्स को, और ना ही आप उसे कंट्रोल कर सकते हो बोलने के बाद। A young man went to his spiritual teacher and said, अब एक थोड़ी छोटी सी स्टोरी यहाँ पे बता रहे हैं इसी बात पे कि किस तरीके से हमें बोलना नहीं चाहिए कोई भी बात, उसी पे यहाँ पे एक स्टोरी है छोटी सी, देखते हैं।
A young man went to his spiritual teacher and said, तो एक बार एक आदमी होता है, बोलता, अ, जो अपने स्पिरिचुअल टीचर, जो अपने गुरु के पास जाता है। स्पिरिचुअल टीचर मतलब क्या होता है यहाँ पे, जो हमें सही, अ, गलत का, अ, रास्ता बताते हैं, ठीक है, सो होते हैं स्पिरिचुअल टीचर। उनके पास जाता है और कहता है, I have spoken very harsh and unkind words to my friend. मैंने अपने फ्रेंड को बहुत ही हार्श मतलब कठोर शब्द कहे हैं और अनकाइंड वर्ड्स मतलब ऐसे जो बिल्कुल भी काइंड नहीं थे, ठीक है, तो वैसे शब्द मैंने कहे हैं अपने फ्रेंड को। And he is deeply hurt, और वो बहुत ज़्यादा हर्ट हुआ है मेरी इन बातों से। I am afraid I have lost my friendship with him, और मुझ, मैं, मुझे इस बात से डर है कि कहीं मैं, मतलब मैं उससे अपनी दोस्ती खो दूँगा। How can I make amends, तो यहाँ पे वो बोल रहा है कि, अ, अमेंड्स का मतलब क्या होता है, make up for the wrong that has been done, मतलब कि कैसे मेकअप कर सकता हूँ, जो बातें मैंने कह दी, जो बातें हो चुकी है, अब मैं उसको कवर अप कैसे कर सकता हूँ। The wise teacher gave him a fresh sheet of blank paper and a pen. तो उस टीचर ने, बुद्धिमान, वाइस का मतलब होता है बुद्धिमान, बुद्धिमान टीचर ने उसे क्या दिया, एक फ्रेश मतलब एक ब्लैंक शीट दिया, ठीक है, ब्लैंक पेपर दिया और पेन दिया और कहा, he said to the young man, उन्होंने यंग मैन से कहा, write down on this paper all the harsh things you said to him. तो इस पे सारी वो हार्श थिंग्स, हार्श वर्ड्स लिखो जो तुमने उसे बोले हैं। The young man did as he was told, तो यंग मैन ने वही किया जो उसने बोला। And showed the paper to the teacher, और वापस से वो पेपर टीचर को दिखाया। Now tear up this sheet of paper into as many small bits as you can, the wise teacher said. अब बोलता क्या है टीचर यहाँ पे, लिखवा लिया जो भी हार्श वर्ड्स थे और बोला कि अब इसे फाड़ दो, इस शीट को फाड़ दो, into as many small bits, छोटे छोटे पीसेस में, इसे जितना छोटा छोटा पीस तुम कर सको उतने छोटे छोटे पीसेस में इसे फाड़ दो, वाइस टीचर ने कहा। Soon the single sheet was torn into a hundred tiny bits of paper. जल्दी ही उसने छोटे छोटे पीसेस में उसको हंड्रेड टाइन मतलब सैकड़ों पीसेस में उसे छोटे छोटे पीसेस में उसने फाड़ दिया उसे। Throw the bits out of this window, the teacher told him. Teacher ने क्या कहा, इसे अभी खिड़की के बाहर फेंक दो। That was easily done. अब फटाफट उसने फे-, फेंकने में कितना टाइम गया, ठीक है, जितना टाइम फाड़ने में गया उस पेपर को, उससे भी कम ज़्यादा टाइम उससे फेंकने में हुआ। That was easily done, बहुत ईजिली हो गया। It was a windy day and the tiny bits were scattered far and wide. तो उस दिन कैसा था, बहुत ही विंडी मतलब बहुत ही हवा चल रही थी उस दिन, और जो छोटे छोटे बीट्स थे, टाइनी बीट्स वर स्कैटर्ड, बिखर गए, स्कैटर्ड मीन्स बिखर गए, फार एंड वाइड दूर दूर तक वो बिखर गए पूरे। Even as the young man watched, और वो जो आदमी था वो भी देख रहा था जिसने वो फाड़ के उसे फेंके।
Now go out into the street and collect as many bits of the paper as you can, the teacher ordered him. Teacher ने क्या ऑर्डर दिया उसे, क्या बोला? नाउ अब तुम जाओ, बाहर जाओ, स्ट्रीट में, गली में जाओ और क्या करो, कलेक्ट करो जितने भी एज मेनी बीट्स, जितने भी बीट्स, पेपर, बीट्स मतलब छोटे छोटे पीसेस होते हैं, ठीक है, उन पेपर्स की बीट्स को तुम कलेक्ट करके लाओ। The young man was taken aback. Taken aback means surprised, like shocked हो गया वो, शॉक्ड, ठीक है। टेकन अबैक मतलब होता है शॉक्ड हो जाना। तो शॉक्ड हो गया, but, but, uh, that will be difficult, he stammered. Stammered means what? Stammered का मतलब होता है एकदम से, uh, लाइक हिचकिचाना, ठीक है, हड़बड़ाना, कैसे, uh, वो बड़बड़ाने लगा, मतलब कि कुछ बात कर, जैसे यहाँ पे देखो बट, बट कुछ बात बोलने से हकलाना, स्टैमर्ड मतलब किस तरीके से वो इस तरीके से बोलने लगा, सोचने लगा कि ये कैसे हो पाएगा। तो यहाँ पे वो अपनी इस तरीके से उसकी डिफ़िकल्ट सिचुएशन आ गई कि वो उसको इतनी छोटे छोटे पीसेस, इतनी ज़ोर की हवा चल रही, इतनी दूर दूर उड़ गया, तो कैसे, अ, कलेक्ट कर पाएगा। It will be difficult indeed. तो यहाँ पे वो टीचर बोल रहे हैं it will be difficult indeed, real में, रियल, अ, बोलते हैं रियली ये डिफ़िकल्ट है, but do give it a try. मतलब यहाँ पे बोल रहे हैं बट थोड़ा सा ट्राई तो करो, वास्तव में ये है तो कठिन काम, बट थोड़ा ट्राई तो करो, टीचर ने सजेस्ट किया। The young man went out, तो वो बाहर चला जाता है। He return half an hour later, वो आधे घंटे में वापस भी आ जाता है, एग्जॉस्टेड, परेशान होके, एकदम थक के परेशान होके आता है। He had not been able to get hold of a single torn bit from the paper he had torn up just a while earlier. वो बाहर से थक हार के आधे घंटे में वापस आया, लेकिन उसे एक सिंगल बीट भी नहीं मिला। जो फाड़े हुए पेपर थे उसका उसे सिंगल बीट भी नहीं मिला, जो कि उसने कितने जल्दी में, अ, मतलब while, uh, just a while earlier, अभी थोड़े टाइम पहले ही उसने फाड़ के फेंके थे और उसे एक भी पेपर के नहीं मिला, और कितने ईजिली उसने फाड़ के फेंक दिए थे, ठीक है। और जस्ट उसने फेंके ही थे और वो नीचे गया, उसे एक भी नहीं मिला आधे घंटे में। This is what happens with the spoken words, the teacher said to him. तो बोले कि यही होता है स्पोकन वर्ड्स के साथ भी, जस्ट अभी जैसा ये इंसिडेंट हुआ बिल-, बिल्कुल ऐसा ही होता है अनस्पोकन वर्ड के स-, अ, स्पोकन वर्ड के साथ, जो आपने बोल दिया बिल्कुल वो ऐसे ही वापस नहीं आ सकते। Once you have spoken the words aloud it is very difficult to take them back. एक बार आपने बोल दिया तो उसको वापस लाना बहुत ही मुश्किल होता है। Therefore learn to thinkbeforeyouspeak in anger. तो इसीलिए आपको ये सीखना चाहिए, लर्न टू थिंक, तो आपको ये सीखना चाहिए कि बोलने से पहले गुस्से में, स्पीक इन एंगर, गुस्से में बोलने से पहले आप सोचो। तो मैं यहाँ पे बताया गया। अब उसी पे यहाँ पे देखते हैं और एक स्टोरी है, देखते हैं। Socrates was one of the wisest man of the ancient world. ये बहुत पुराने टाइम की बात है, सोक्रेट्स के बारे में, सुकरात थे, तो वो बहुत ही बुद्धिमान आदमी थे, ठीक है। Many were the youths whose lives he influenced for the better. और बहुत सारे यूथ की उन्होंने लाइफ को, मतलब बहुत सारे यूथ जो जवान लोग थे उस टाइम पे, यूथ लोग जो थे, उनको इन्फ्लुएंस्ड किया, उनकी लाइफ को इन्फ्लुएंस्ड किया, उनकी लाइफ को प्रभावित किया, अच्छा बनाया, ठीक है, अपने टीचिंग्स के through. Socrates counselled his disciples to keep their mouth shut. Disciples means क्या होते हैं? स्टूडेंट्स, उनके जो फॉलोअर्स थे। तो सोक्रेट्स उन्हें हमेशा काउंसल करते, काउंसल मतलब समझाते, गाइड करते अपने डिसाइपल को, अपने स्टूडेंट्स को कि अपने माउथ को हमेशा बंद रखने हैं, ठीक है। And speak only when absolutely necessary, और तभी बोलो जब सच में बहुत ज़रूरी हो। O wise one, how may we know when it is right to speak, they asked him. एक बार क्या होता है, उनके जो डिसाइपल्स होते हैं वो लोग पूछते हैं कि ओ वाइज वन, मतलब कि बुद्धिमान थे वो बहुत, तो उनको इस तरीके से इन, आ, किस तरीके से उनको यहाँ पे बोल रहे हैं वाइज वन कि सबसे बुद्धिमान आप हो, तो आप मुझे आ, मतलब बोल बताइए कि हम हमें कैसे पता चलेगा कि कब बोलने का राइट टाइम है। तो उन लोगों ने पूछा, उनके फॉलोअर्स ने, तो वो आंसर कर रहे हैं यहाँ पे, open your mouth to speak only after you have asked yourself three question. आप अपने मुंह को तभी खोलो जब आप अपने आप से तीन क्वेश्चन करो और and received an affirmative answer, और उसका एक affirmative means, affirmative means like answer is means yes में आंसर हो, लाइक पॉजिटिव आंसर हो, येस में, अफर्मेटिव मीन्स येस। अगर उसका आंसर क्वेश्चन पूछो तीन और उसका आंसर येस आता है तो फिर आप वो अपना मुंह को खोलो वहाँ पे बात करने के लिए। अब वो क्वेश्चंस कौन कौन से हैं, थ्री क्वेश्चन, वो आगे देखेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे उन्होंने बोला है कि अपने आप से थ्री क्वेश्चन पूछो और थ्री क्वेश्चन हम देखेंगे नीचे, और ये तीनों क्वेश्चन के आंसर अगर येस आते हैं तो आप फिर यहाँ पे अपने मुंह को खोल सकते हो, आप बातें बोल सकते हो। सोक्रेट ने, सोक्रेट्स ने यहाँ पे रिप्लाई करते हैं। What were the three questions, फिर उनके डिसाइपल्स पूछते हैं कि वो तीन क्वेश्चन क्या है। The first question we must ask ourselves before we speak is, is it true. तो यहाँ पे वो बोल रहे हैं कि पहला क्वेश्चन तो ये है कि आप अपने आप से पहले ये पूछो कि आप जो भी बात बोलने जा रहे हो, इज इट ट्रू, क्या ये सच है। If we are not sure about the veracity of what we are saying, it is better that we do not utter a word. अगर आप, आप श्योर नहीं हो उसकी सच्चाई के बारे में, क्योंकि सवाल ही क्या है, इज इट ट्रू, क्या ये सच है जो आप बात बोलने जा रहे हो किसी के बारे में, क्या वो सच है? तो पहले अपने आप से क्वेश्चन करो। और अगर आपको उसका आंसर येस में नहीं आता, क्योंकि हमने ऊपर में देखा ना, ऊपर में हमने क्या देखा कि थ्री क्वेश्चन पूछो अपने आप से और अगर उसके अफर्मेटिव आंसर आते हैं, येस में आंसर आते हैं, तो ही आपको बोलने हैं। तो पहला क्वेश्चन आपको पूछना है, क्या ये बात सही है जो मैं किसी को बोलने जा रहा हूँ?
और अगर आपको, आप श्योर नहीं हो उसकी सच्चाई के बारे में, वेरासिटी मतलब क्या होता है? वेरासिटी मतलब होता है लाइक रियलिटी, ट्रुथ, ठीक है। सच्चाई के बारे में अगर आप श्योर नहीं हो, आपको नहीं पता कि ये सच है या नहीं सच है, तो बेटर यही होगा कि आप एक भी शब्द मत बोलो। अटर मतलब बोलना। When we utter words carelessly, अगर हम कोई भी शब्द, अटर का मतलब होता है बोलना, केयरलेसली बोलते हैं, यूँ ही बोल देते हैं लापरवाही से, we ourselves become transmitters of untruth, तो हम भी क्या होते हैं, ट्रांसमीटर होते हैं बात को। ट्रांसमीटर ऑफ अनट्रूथ का मतलब क्या होता है, like any person who spread untruth, कोई ऐसा इंसान जो स्प्रेड करता है, गलत बात को स्प्रेड करता है, फैलाता है, प्रोपेगेट करता है, उस बात को प्रचार करता है उसका, ठीक है। तो समझो कि हम भी कैसे होंगे कि गलत बात को फैलाने वाले होंगे, और ये क्या होगा, ये तो एक गलत होगा ना कि हम क्यों बने गलत बात को फैलाने वाले। तो ये जो इस तरीके के भी एक क्राइम होता है, ठीक है। तो गलत बात किसी के बारे में भी नहीं फैलाना चाहिए। तो ये एक क्वेश्चन हुआ, पहला क्वेश्चन ये हुआ। उन्होंने तीन क्वेश्चन बोले हैं कि अपने आप से तीन क्वेश्चन पूछने हैं। तो पहला क्वेश्चन होता है कि जब भी आप कुछ बोलने जाओ किसी को तो पूछो कि ये जो मैं बोलने जा रहा हूँ तो क्या ये सही है कि नहीं सही है। अब दूसरा क्वेश्चन है इज़ इट प्लेजेंट. तो प्लेजेंट का मतलब कि क्या ये सुनने वाले को अच्छा लगेगा। मान लो अब पहला तो ये है इज़ इट ट्रू, ये सही है या नहीं सही है। और मान लो अगर सही है तो अब बोलने जा रहे हो तो क्या ये जो बात सही है वो सुख देने वाला है किसी को, अच्छा लगने वाला है किसी को। तो अगर अच्छा लगने वाला नहीं है, भले से वो ट्रुथ हो, तो नहीं बोलना है। Many are the empty remarks and vain statements that people make in idleness in hurt others. तो देखो यहाँ पे वेन का मतलब क्या होता है, यूजलेस, ठीक है। तो यहाँ पे बोला ये जा रहा है कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो ऐसे ही यूजलेस स्टेटमेंट देते रहते हैं लोगों के बारे में आइडलनेस बनने के लिए, ठीक है। आइडलनेस मतलब कि तकलीफ़ देते हैं लोगों को, हर्ट करते हैं, ठीक है। ताने, आइडलनेस का मतलब समझ सकते हैं कि टॉन्ट मारना, ताने देना। मान लो किसी के बारे में कोई सच्चाई है भी तो उसको वो बोल बोल के उससे वो बात चुभती है। मान लो किसी में कोई कमी है और आप बार बार उसे बोल रहे हो तो वो कैसे, भले से वो बात सच है लेकिन वो बात उसे चुभ रही है, ठीक है, उसे वो बात गलत लग रही है, वो बात से वो उसे तकलीफ़ होती है, दर्द होती है, तो वो बात उसे नहीं बोलनी है, भले से वो ट्रुथ हो। तो यहाँ पे दूसरा क्वेश्चन ये है कि क्या ये जो बात मैं बोलने जा रहा हूँ क्या वो किसी को सुख देने वाला है, खुश करने वाला है, ठीक है। और अगर ऐसा नहीं है तो हमें वो बात नहीं बोलनी। So it is better that these unpleasant words remain unspoken. तो अच्छा यही होगा कि ये जो अनप्लेजेंट वर्ड है, कुछ ऐसी बातें जो दुख देने वाले हो, अनप्लेजेंट हो, वो अनस्पोकन ही रहने दो, बोलो ही मत, ठीक है। तो आइडलनेस का मतलब होता है टॉन्ट देना, तकलीफ़ देने वाली बातें जो लोग बोलते हैं, लोगों को हर्ट करते हैं। अब थर्ड क्वेश्चन क्या है, the third question according to Socrates, अब इज़ इट यूजफुल. अब जो बातें बोल रहे हैं क्या यूज़फुल है, ऐसा कुछ यूज़ भी है क्या, यूँ ही ऐसी वैसी बातें दिन भर कुछ भी बोलते जा रहे हैं।
So is our statement going to benefit the listener, जो सुनने वाला है, जिसको हम बातें बोलने जा रहे हैं, तो क्या ये उस, जो मैं बातें बोलने जा रहा हूँ या बोलने जा रही हूँ, क्या उसको कुछ बेनिफिट होगा इस स्टेटमेंट से? कुछ बेनिफिट होने जा रहा है क्या? Will our words bring comfort to someone, क्या हमारी बातों से सामने वाला जो सुनने वाला है, लिसनर है, क्या वो कंफर्ट फील करेगा? क्या उसे कंफर्टनेस होगा? क्या वो कंफर्टेबल फील करेगा? Are we likely to help someone with what we say, क्या हम जो भी बातें बोल रहे हैं, क्या हम किसी तरीके से उसको हेल्प करने कर रहे हैं? जो बातें बोल रहे हैं क्या उसे उससे किसी को हेल्प कर रहे हैं? Only in that case should we go ahead and speak. और अगर हाँ, आप, आपकी ये जो बातें हैं, ये तीनों बातें येस पे आती हैं, ठीक है, ये तीनों बातें अगर बातें सच्ची है और अच्छी लगने वाली भी हैं, दूसरों को अच्छी भी लगेंगी, और तीसरा जो कंडीशन है कि ये यूज़फुल है या नहीं है, तो आप बात को बोलिए। अगर तीनों में से किसी का भी आंसर नो आए तो आपको वो बातें नहीं बोलनी है। तो यही है लेसन का, यहाँ पे टफ वर्ड्स की मीनिंग दिए गए हैं। काउंसल्ड मीन्स एडवाइज्ड या guided, affirmative means and affirmative answer in the answer yes, veracity means truth, वही सेम मीनिंग मैंने आपको ये सारी बताई है। सो आई होप कि आपको समझ में आया होगा। कोई डाउट है तो कमेंट सेक्शन पूछिए, चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिए, वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कर दीजिए, और इसका क्वेश्चन आंसर का अलग से वीडियो आपको मिल जाएगा। ओके।